नमस्कार दोस्तों, Arallywood पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग, बहुत बड़ी खुशखबरी आ रही है, ध्यान से देखिएगा दोस्तों। इस वीडियो में बात करेंगे दोस्तों एनपीए को लेके एक बहुत बड़ी भूचाल लाने वाली खबर है। एनपीए को लेके बहुत बड़ी भूचाल लाने वाली खबर है। वीडियो को ध्यान से देखिएगा। RBI का Loan पर, एनपीए पर बहुत बड़ी ब्रेकिंग, और इन सब के बीच हम आपके लिए निकालेंगे एक बहुत बड़ी खुशखबरी वाली बात। ठीक है जी, वीडियो को ध्यान से देखिएगा, मिस मत कीजिएगा। तीन से चार minute, within five minutes video finish होगा, मिस मत करना। चलिए आगे बात करते हैं दोस्तों, आखिर खबर क्या है। खबर ये है दोस्तों, जो अभी बात करेंगे खबर क्या है। देखिए उससे पहले बात करेंगे, यदि आप Arallywood पर फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो यहाँ से सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा। वीडियो को लाइक शेयर, कुछ पूछना हो कमेंट कर लीजिए। देखिए सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों, आपको लोगों को मालूम ही है सिचुएशन कैसी है। यहाँ सिचुएशन ऐसी है दोस्तों जो आप ज़रा सोच के देखना इस वीडियो में जो मैं बात करने वाला हूँ। फिलहाल जो है ये जान लीजिए, एनपीए पर एक बहुत बहुत बड़ी ब्रेकिंग अभी हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। वीडियो को कहीं से भी स्किप मत कीजिएगा, मिस मत कीजिए। चलिए इससे पहले आगे बढ़ने से पहले बात करेंगे दोस्तों, सबसे पहले हम आपको एक खुशखबरी बताते हैं। एनपीए पर देखिए जो जो खबर है वो तो खबर है ही, जो हम अभी आपको भूचाल लाने वाला खबर बताएंगे। और आप देखोगे कि जो एनपीए को लेकर जो खबर आ रही है, इस खबर को यदि आप एनालिसिस करोगे, समझोगे, तो इसमें फिर रिजल्ट निकल निकल सकता है जो कई सारे बैंकों की क्या हालात हो सकती है। मैंने क्या बोला, कई सारे बैंकों की, कितने सारे बैंकों की क्या हालात हो सकती है। वीडियो को ध्यान से देखिएगा। चलिए सबसे पहले हम खुशखबरी वाली लेकर आते हैं ताकि आपको एनपीए पर राहत मिल सके और आपको ईएमआई भरने पर राहत मिल सके। देखिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट दिया हुआ है, Arallywood आपके लिए लॉन्च किया है दोस्तों, Arallywood refer and earn program. इसके तहत आप क्या कर सकते हैं दोस्तों, रेफर <clears throat> रेफर करके अर्निंग कर सकते हैं, साथ साथ डेली अर्निंग कर सकते हैं, डेली कर सकते हैं, वीकली कर सकते हैं। पे आउट अर्निंग तो डेली होगा, लेकिन आप पे आउट जो है आपको डेली और वीकली बेसिस पे होगा। अब कहोगे इसमें खासियत क्या है सर? खासियत ये है दोस्तों, जो ये इस प्रोग्राम की खासियत ये है, Arallywood अर्निंग प्रोग्राम है दोस्तों। इस प्रोग्राम की खासियत ये है जो आप डेली आप पर कस्ट पर अकाउंट ओपनिंग, सिर्फ अकाउंट ओपन करके आप अर्निंग कर सकते हैं। अकाउंट ओपन कीजिए, डेढ़ सौ रुपया पर अकाउंट ओपन करनी करने का है, और इस अकाउंट में इतने सारे फुल्ली लोडेड फीचर है जो हर किसी को ज़रूरत है। ठीक है जी, अब वो ये हो गई ओपन कर कर अर्निंग करने का। दूसरी दूसरा अर्निंग होगा, जितने भी सेल और परचेज होंगे उन सभी पर आपको टेन परसेंट का एडिशनल मार्जिन, एडिशनल कमीशन मिलेगा, एडिशनल बेनिफिट मिलेगा। और साथ ही साथ दोस्तों बहुत कुछ आपको सीखने को भी मिलेगा, साथ ही साथ आप जान ढेर सारी चीज़ जानेंगे भी, सीखेंगे भी। चलिए आगे बात करते हैं दोस्तों। सबसे यदि इसको ओपन करना चाहते हैं, यहाँ से वीडियो डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट दिया, डायरेक्ट आप इधर ओपन कर लीजिएगा और ओपन करने के बाद इस पर क्लिक कर लीजिएगा, इधर अकाउंट फॉर्म खुल जाएगा।
जहां से आप अपना अकाउंट सेटअप कर सकते हैं कुछ ही सेकंड में, ठीक है जी। और उसके बाद हम लोग के का तो सपोर्ट मिलेगा ही मिलेगा ट्वेंटी फोर बाई सेवन। और सिर्फ इसकी चार्जेज कितनी है दोस्तों, five ninety nine, five ninety nine rupees में आप ढेर सारा अर्निंग कर सकते हैं और अपने Loan की ई एम आई भर सकते हैं। और जब ई एम आई भरेंगे, अर्निंग करेंगे, तो फिर क्या होगा, फिर आपका Loan डिफ़ॉल्ट भी नहीं होगा। जब डिफ़ॉल्ट नहीं होगा तो एन पी ए कहाँ से होगा, जब एन पी ए नहीं होगा तो राइट ऑफ कहाँ से होगा, तो Loan तो आपको रेगुलरली मिलेगा अच्छे तरीके से, ठीक है जी। इसी के साथ इस, अब, अब बात करते हैं दोस्तों आखिर मामला क्या है। मामला ये है दोस्तों, RBI का एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग। देखिए दोस्तों, अब आपको आप लोगों के लिए छोड़ के जाएंगे इस वीडियो में, जो पैंतीस हज़ार करोड़ रुपए का Loan, approximately thirty five thousand crore rupees का जो Loan है दोस्तों, ये एनपीए होने वाला है, एनपीए क्लासीफाई किया जा सकता है। यहाँ पर देखिए रिपोर्ट क्या कर रही है दोस्तों, ये सीएनबीसी मनी कंट्रोल का अपडेट है। अब यहाँ पर देख लीजिए, ठीक है जी। कहने का मतलब क्या है दोस्तों, जरा सोच के देखिए, पैंतीस हज़ार करोड़ में एक बैंक स्टार्ट करने के लिए यदि कोई न्यू बैंक स्टार्ट होती है तो उसको कितना रुपया चाहिए, कितनी के कैपिटल चाहिए, कितना कैपिटल चाहिए। और यहाँ पैंतीस हज़ार करोड़ रुपए का Loan एनपीए हो रहा है, मतलब समझ लीजिए बात को, डूब गया ये पैंतीस हज़ार करोड़ रुपए। तो अब सोचिए इसमें कितने सारे बैंक चालू हो सकता था, अब ये पैंतीस हज़ार करोड़ डूब गए। यानी ये जो देखिए श्रेय ग्रुप है, ये इनको जि-, जितने भी फाइनेंसर थे, जिन-, जितने लेंडर्स थे, अब वो एक रिपोर्ट आ रही है, RBI का भी इंस्पेक्शन, इंस्पेक्शन रिपोर्ट आई हुई थी, लेकिन सभी रिपोर्ट को का कंक्लूजन क्या निकलता है यहाँ पर देखिएगा, जो पैंतीस हज़ार करोड़ रुपए का Loan जो है एनपीए क्लासीफाई किया जा सकता है, ठीक है जी। अब ये बात होगी। अब दूसरी बात क्या है, ये रिपोर्ट को पढ़ लीजिएगा आप लोग, न्यूज़ पढ़ लीजिएगा, गूगल पर अवेलेबल है और ये मनी कंट्रोल पर भी अवेलेबल, ठीक है। कहने का, ये बताने का ज़रूरत, समझिए बात को, यदि पैंतीस हज़ार करोड़ हज़ारों <coughs> लाखों करोड़ रुपए का Loan जब एनपीए हो जाए तो इससे बोझ किसके ऊपर बढ़ेगा, जनता के ऊपर ही पड़ने वाला है, समझ रहे बात को। तो इन सभी चीज़ों का ध्यान रखिए। अब देखिए गूगल पर गूगल करके देख लीजिएगा, इधर दे, देख लो इधर, और मिंट का भी अपडेट है, मिंट भी यहाँ पर छाप रहा, छाप रहा सेकंड क्वार्टर में श्रेय का जो है थर्टी फाइव थाउजेंड करोड़ रुपये का Loan क्या हो रहा है दोस्तों, एनपीए होने के कगार पर है, एनपीए क्लासीफाई किया जा रहा है, ठीक है। ये अपने आप में एक बहुत बुरी खबर है, समझ गए बात को। और दूसरी बात क्या है, जो आपके लिए मैंने जो खुशखबरी क्या बताई, ये तो छोड़ दो, ये तो कंपनी की है, उसकी, उसका मामला, लेकिन छोड़ने वाली बात नहीं है, बात घुमा फिरा के हम ही लोगों के ऊपर आएगा, आम जनता के ऊपर ही आएगा यदि कुछ ये हो जाती है, समझ गए बात को। तो ये सब चीज़ समझिएगा। अच्छा दूसरी बात क्या है, दूसरी बात ये है जो मैंने अर्निंग वाली बताया, अब आप लोग अर्निंग करना स्टार्ट कर दो, ध्यान रखिएगा, मैं बार बार बताता हूँ, नोटिस या बैंक कुछ भी भेजा है वो, वो सारा का सारा दोस्तों नल एंड वर्ड हो जाता है यदि आप उसका पैसा दे देते हैं तो, ठीक है जी। वो पैसा दे देंगे, वो क्या होगा, उससे कुछ नहीं होने वाला, ठीक है। पैसा जब बैंक एनबीएफसी का दे देंगे तो फिर वो, वो सारा चीज़ जो है विड्रॉ हो जाएगा, ठीक है। तो मामला घुमा फिरा के आता है वहीं पर। तो अब ये देंगे कहाँ से देंगे पैसा, पैसा देंगे तो ही जब आप काम करेंगे, ज़िंदगी भर वीडियो देखते रहेंगे तो कहाँ से पैसा दोगे आप। कभी Arallywood पर देखे, कभी Arallywood टेक पर देखे, कभी उधर देखे, कभी कहीं भी देखे, ठीक है। तो देखते देखने देखने से जब आपको किसी क्वेश्चन का आंसर अभी मालूम चल गया ध्यान से सुनो अब जो मैं ज्ञान की बात बता रहा हूँ। यदि किसी क्वेश्चन का आंसर आपको ये, ये एक क्वेश्चन है और इसका आंसर यदि आपको अभी मालूम चल गया, ठीक है जी, तो फिर अब इस क्वेश्चन का आंसर ढूंढ, बार बार उस क्वेश्चन को, क्वेश्चन का आंसर को कभी इस बुक में, कभी उस बुक में, कभी उस बुक में देखने की क्या ज़रूरत है। समझते हो बात को? यदि आप उसको इधर उधर बार बार देख, पचास बुक खरीद के लाते हो, सबका कॉन्सेप्ट वही है, सबका सॉल्यूशन वही है, तो फिर आप तो फिजूल का आप बुक खरीदने में पैसा वेस्ट कर रहे हो। समझते हो मैं क्या बात कर रहा हूँ? ठीक है, जिसको बुरी लगे बुरी लगे लगे लगे, लेकिन सच्चाई यही है जो आप अपने समय को किल मत करो। जितना तुम टाइम इधर उधर वेस्ट करते हो उतना समय में कुछ सीखो अर्निंग करने के लिए, ठीक है। नहीं तो इधर से हमारे चैनल से आप अनसब्सक्राइब करके चले जाइए। क्यों? क्योंकि आप इधर रहोगे तो फिर आप परेशान रहोगे, ठीक है। तो परेशान रहना नहीं है। यदि आपको परेशानी का समाधान चाहिए तो जो मैं बात बताता हूँ इसको फॉलो कीजिए, अदरवाइज जो है चैनल से अनसब्सक्राइब करके जा सकते हैं। क्योंकि हम लोग चाहते कब moratorium को ख़त्म करें, ख़त्म करें, लेकिन आप लोग हो जो ख़त्म होने देना नहीं चाहते हैं, ठीक है। तो ये moratorium, moratorium को ख़त्म कीजिए और अर्निंग पर आओ और अर्निंग करो, और तो ही जाके आप अपने Loan को एनपीए होने से बचा पाएंगे, ठीक है जी। तो कहने का मतलब ये, जितनी सारी बात हम बताएं आपको इस चीज़ को फॉलो कीजिएगा। और दूसरी चीज़, मैं ये बात इसीलिए बताया इस वीडियो में कई सारी बातें, जब तक, जब तक आप सीरियस नहीं रहोगे तब तक आप कितना भी वीडियो देख लो आपको कहीं से कोई समाधान नहीं मिलने वाला, ठीक है। और मैं बार बार बोलता हूँ, सिर्फ और सिर्फ अर्निंग ही एक ऐसा सॉल्यूशन है जो सारी परेशानी का खात्मा कर सकता है। सारी समस्या का ख़त्म कहाँ हो सकता है? अर्निंग से हो सकता है। जब आप अर्निंग करोगे, यार नोटिस से लोग डरे हुए हैं यार, कोई फ़ोन कर दिया उनसे डर जाते हैं, कोई मैसेज कर दिया उनसे डर जाते हैं, कोई व्हाट्सअप कर दिया उनसे डर जाते हैं यार, समझते हो बात को। और डरने के बाद फिर जो है इधर उधर परेशान होते हैं। मैं कितनी बार बता चुका हूँ, ठीक है जी। तो वो यही बात है, वीडियो को करते हैं फिनिश। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अर्निंग करो, काम करो, नहीं आता है काम तो सीखो, सीखने में थोड़े बहुत पैसे लगेंगे। फ्री में यार, जब आप स्कूल कॉलेज में जाते हो वहाँ तो पढ़ाई करने के लिए पैसा लगता है, और पढ़ाई करने के बाद भी आपको नौकरी या जॉब मिलेगी या नहीं मिलेगी उसकी कोई गारंटी नहीं है। समझते हो बात को, उसकी कोई गारंटी नहीं है। बेरोजगार लोग ऐसे घूम रहे हैं। तो कहने का मतलब यही है, जहां आपको अर्निंग करने के लिए सिखाई जाती है, जहां आपको पैसे अर्न करने के लिए सिखाया जाता है, उस चीज़ को फॉलो करेंगे तो आप लाइफ में आगे बढ़ेंगे। और उटपटांग सी चीज़ें करेंगे और कभी इधर कभी उधर कभी उधर कभी उधर, तो फिर आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे। जिसको मेरी बात बुरी लगी तो उसके लिए माफ़ी चाहेंगे, लेकिन सच्चाई तो हमेशा कड़वी होती ही है। और यदि सच्चाई कड़वी होती है और इसको सौ बार बोलने पर भी ये सच्चाई सच्चाई ही रहेगी, ये झूठ हो नहीं सकता। तो यही बात है दोस्तों, समझ गए बात को। तो उम्मीद करते हैं जो अब आप सभी लोग समझ गए होंगे और अर्निंग पर फोकस कीजिए।
तो ही जाके आपका समाधान निकलने वाला है। नहीं तो Loan, एनपीए, moratorium, ये सब वो सब, अभी तक अभी मैं इतनी सारी ज्ञान बता दी ना आपको moratorium के बारे में, लेकिन अभी भी मैं ये गारंटी देता हूँ 90% पीपल ऐसे हैं जिसको moratorium का एक्चुअल मीनिंग पता ही नहीं है। moratorium है क्या आखिर, moratorium से निकला कैसे जा सकता है, moratorium कहते किसको हैं, moratorium कब लगता है, किस पर लगता है, कैसे लगता है, कौन कौन लगा सकता है, समझते हो बात को। मैंने आज बताया वोडाफोन आइडिया वाला बस सिचुएशन बताया, उस पर सरकार moratorium ग्रांट कर, moratorium लगाने की बात कर रही है चार साल के लिए, उसका जो एजीआर है उसके ऊपर। तो अब यहाँ तो आ गई सर उस वो moratorium, वो कौन सा moratorium हो गया, और यहाँ जो Loan और डेट डेप्ट वाली जो moratorium है, Loan Credit Card पर, ये कौन सा moratorium है। तो moratorium moratorium अपने आप में एक बहुत बड़ा बहुत बड़ी बात है यदि आप इस चीज़ को समझ गए तो, ठीक है। तो बात को समझिएगा। तो इसी के साथ हम इस वीडियो को कर देते हैं फिनिश। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, thank you. और अर्निंग पर फोकस करो, सारी परेशानी खत्म। जब पैसा रहेगा तो दोस्तों आप क्यों किसी का Loan, किसी का कोई कोई चाहता है, चाह के भी कोई नहीं चाहता जो किसी का Loan हम रखें, फिर आपका Loan एनपीए नहीं होगा, डिफ़ॉल्ट नहीं होगा, ईएमआई आपकी रेगुलर तरीके से चलने लगेगी। अब आप एक चीज़ बताना, इतनी इतनी सारी बातें होती हैं, लेकिन क्या कभी आप सीरियस होकर सोचते हो आप कर क्या रहे हो? यदि मैं अभी आप लोगों को बताऊं आप सुबह से लेकर शाम तक क्या करते हो, तो इसमें 90% लोगों का 90% लोगों का जवाब यही आएगा, वो सुबह से लेकर शाम तक लगभग ये 24 घंटा में दोस्तों 18 से 20 घंटा वो मोबाइल पे ही टाइम पास करते हैं। मोबाइल पे ही, ध्यान से सुनना जो मैं बात बता रहा हूँ, मोबाइल पर ही टाइम पास होता है उनका, मोबाइल पर ही टाइम पास, देखो लिख दिया मैंने, मोबाइल पर टाइम पास होता है। समझ गए बात को? 18 से 20 घंटे की बात मैं कर रहा हूँ, 18 से 20 घंटा क्या कोई कोई मोबाइल पर टाइम पास होता है? लेकिन कैसे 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 होता है, समझते बात को? लगभग आधा से अधिक टाइम तो लोग 24 घंटा में 12 घंटा, 16 घंटा, 18 घंटा, अलग अलग लोगों का अलग अलग हो सकता है। ज़्यादातर लोग इसी में पागल हो चुके हैं लोग, समझ गए बात को? मोबाइल में देखो इतने सारे एप्लीकेशन हैं जो लोग उधर लोग उधर बहके हुए हैं, लोग उधर अपनी ज़िंदगी को वेस्ट कर रहे हैं, लाइफ को वेस्ट कर रहे हैं। ये टाइम है, नौजवान लोग बहक गया है, समझते बात को? नौजवान कहाँ जा रहे हैं? जिस एप्लीकेशन का कोई दुनिया में काम नहीं है, आपकी आपको करियर बना के नहीं दे सकता वो, आपकी लाइफ को संभाल नहीं सकता वो, और सभी लोग उधर भटक रहे हैं। कहने का मतलब क्या है दोस्तों, बात को समझिए। और यदि नौजवान भटक गया, यदि देश का युवा ही यदि इस रास्ते पर चलेंगे, अपनी ये टाइम है उसको अपने भविष्य को संवारने का, लेकिन वो इधर उधर टाइम पास करते हैं, जिससे कुछ थोड़ी बहुत थोड़ी टाइम के लिए टेम्प्रोरी आपको इंस्टेंट आपको हैप्पीनेस मिलेगा, लेकिन आ लोग कहाँ जा रहे हैं, कहाँ भटक रहे हैं, इस चीज़ को समझिएगा बात को, ठीक है जी। इसी के साथ इस वीडियो को करते हैं फिनिश। ध्यान रखिएगा अपने आप में एक एक आपकी जो टाइम है, यदि आज के डेट में आप लोगों ने टाइम की वैल्यू दे दी तो ये टाइम का आज का दिया हुआ वैल्यू आपको तीन साल बाद, दो साल बाद, एक साल बाद, छः महीने बाद आपको इसका मालूम चलेगा जो आज आपके टाइम का वैल्यू दिया हुआ समय का जो वैल्यू है ये उस टाइम आपको मालूम चलेगा, अभी नहीं चलेगा। समझ गए बात को? इसीलिए मेरी बात जिसको बुरी लगी कान पकड़कर माफ़ी चाहते हैं, लेकिन हकीकत ये है सच्चाई को कभी छुपाई नहीं जा सकती। बोलते हैं ना सच्चाई कभी छुपती नहीं है बनावट के वसूलों से, और खुशबू कभी आ नहीं सकती है दोस्तों कागज़ के फूलों से। कागज़ मीन्स पेपर का कितना भी आप गुलाब फूल बना लो, कोई, कोई भी फूल बना लो, उनसे कभी खुशबू आ ही नहीं सकती है। और जब भी सच्चाई हमेशा सच्चाई रहता है, बोलते हैं ना हमारे देश का क्या है, सत्यमेव जयते, सत्य की हमेशा विजय होती है, जय होती है। तो इसीलिए याद रखना, यदि आप अपने अभी जिस किसी भी सिचुएशन पर हो तो सिर्फ और सिर्फ आप अपने कर्म के बदौलत हो। ध्यान से रखिएगा, मेरी बात बुरी बुरी लग रही हो तो माफ़ी चाहेंगे, मैं कान पकड़ के माफ़ी चाहता हूँ। लेकिन हम यदि किसी सिचुएशन में हैं, आप यदि किसी सिचुएशन में हो, तो वो सिर्फ और सिर्फ अपने कर्म के बदौलत बदौलत हैं। यदि आप अपने आप को इम्प्रूव करेंगे, हम अपने आप को इम्प्रूव करेंगे, आप अपने आप को इम्प्रूव करोगे, तो कभी भी आपको Loan से रिलेटेड समस्या, कभी भी आपको पैसे से रिलेटेड समस्या, Arallywood देखो कितनी बस कितनी सारी आंधी तूफान, कोरोना फरोना पता नहीं क्या कुछ है, लेकिन कभी आपने देखा Arallywood की लाइफ में आज तक एक भी वीडियो वीडियो चूक हुआ हो कभी वीडियो आने से? समझते हो बात को? इतनी सारी बिजी शेड्यूल रहती है हमारा, लेकिन फिर भी हम आपके लिए वीडियो लेकर आ जाते हैं। क्यों लेकर आते हैं? ताकि आपकी समस्या का समाधान हो, ठीक है। तो इसीलिए याद रखिएगा, जहां आपको सही और सटीक नॉलेज मिलता है उसी उसी चीज़ को फॉलो कीजिए और हमेशा टाइम का वैल्यू दो। डेली आकर Arallywood पर वीडियो देखो, जो हम लोग बताते हैं सिखाते हैं उसको सीखने का कोशिश कीजिए। और सोच लो हमेशा थोड़े सीखोगे तो थोड़े बहुत पैसे भी खर्च होंगे, लेकिन बदले में आपको बहुत कुछ मिलेगा, ठीक है जी। इसी के साथ इस वीडियो को करते हैं फिनिश। वीडियो देखने के लिए आप सभी का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, थैंक यू. यदि किसी को मेरी सच्ची बात भी बुरी वीडियो देख लिया आपने, अब जितनी सारी बातें मैंने बताया है इस बा, इन सभी बातों को आप वीडियो देखने के बाद एक घंटा तक अपने रूम में बंद हो जाना और सोचना जो Arallywood ने जो बात बताई है क्या ये बात सही है। यदि सही है तो दोबारा आके वीडियो देखना, यदि सही नहीं है तो चैनल पर अभी के अभी अनसब्सक्राइब करके चले जाना, ठीक है जी। इतनी बड़ी गारंटी और इतने इतना बड़ा आपको इतनी बड़ी बात बता रहे हैं। चलिए जी, इसी के साथ इस वीडियो को करते हैं फिनिश। वीडियो देखने के लिए आप सभी दिल से बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, थैंक यू.